हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार स्वागत है आपका आपके चैनल में Sahi Jawab में। दोस्तों आज बात कर रहे हैं कि UNESCO जो है वो किस तरीके से काम करता है। तो दोस्तों UNESCO जो है वो दुनिया के कुछ बहुत पुराने संगठनों में से एक है जो कि अलग-अलग देशों में वहाँ के कल्चर के लिए, वहाँ की पॉवर्टी को फाइट करने के लिए, वहाँ तक एजुकेशन पहुँचाने के लिए, साथ ही साथ जो वहाँ की हेरिटेज है उनको प्रोटेक्शन देने के लिए काम करती है। तो दोस्तों इसका पूरा कामकाज कैसे चलता है, इसके अंदर अब तक क्या-क्या हुआ है और इनकी पूरी जो बॉडी होती है वो किस तरीके की होती है, कितने मेंबर्स होते हैं, तो इस सभी के बारे में हम बात करने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं आप, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही नए-नए वीडियोस आप देख सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों UNESCO जो है वो United Nations की ही एक हम कह सकते हैं कि सिस्टर कंसर्न है। उन्होंने ही इसको बनाया था और इसको बनाने की जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाई जाती है किसी भी संगठन के लिए, उसके रूल्स गाइडलाइंस वगैरह, तो ये जो बनी थी वो बनी थी 16 नवंबर 1945 को और ये जब अमल में आई तब साल था 1946। तो 1946 से ये ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अब तक काम कर रही है। तो दोस्तों इसे बनाने का मेन पर्पस क्या था, तो इनका तब का एजेंडा ये था कि जो वर्ल्ड वॉर टू में सारी कंट्रीज़ पूरी तरीके से डिवास्टेटेड हो गई थी, वहाँ का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो ढह चुका था, तो वहाँ पर जहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉवर्टी हो गई है वहाँ पर थोड़ी बहुत हेल्प करना, वहाँ का जो स्कूल्स वगैरह हैं उनको रीबिल्ड करना, तो ये इनके मेन एजेंडे तब के ज़माने में हुआ करते थे। इसके अलावा जो एजुकेशन है उसके अंदर नए नए तकनीकें लाने के लिए वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा ये लोग सपोर्ट करते थे, क्योंकि सारे चीज़ें तो बर्बाद हो चुकी थी, तो नए नए साइंस सेंटर खोलना, नए नए स्कूल खोलना, तो ये सारे काम वो वहाँ पर करते थे। इसके अलावा जैसा मैंने पहले कहा कि वर्ल्ड वॉर की वजह से जो लोग पॉवर्टी में आ गए हैं, बिल्कुल गरीब हो चुके हैं, तो उनको वहाँ पर मदद दी जाती थी। इसके अलावा जो कल्चरल लॉस हुआ था उसको भी कहीं ना कहीं रिकवर करने की कोशिश की जाती थी। बात करें अगर इनके हेडक्वार्टर्स की, तो हेडक्वार्टर इनके पेरिस में है, अभी भी पेरिस में है, जब शुरुआत हुई थी तभी भी पेरिस में ही थे। तो दोस्तों तब के ज़माने में तो उन्होंने ये सारी सर्विसेज दी कि फ्री एजुकेशन हो और रीबिल्डिंग वगैरह वगैरह, लेकिन अब ये लोग क्या करते हैं, तो अभी भी इन लोगों का जो काम है वो उसी तरीके का थोड़ा बहुत है। तो अब वो ये सारी सर्विसेज जो है वो जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं जहाँ पर उतने ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं हैं, उनकी तरफ अपनी सारी सर्विसेज ये एक्सटेंड करने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा अलग अलग इवेंट्स भी ये लोग ऑर्गेनाइज करते हैं जिसके ज़रिए ज्ञान का जो है वो आदान प्रदान हो सके, नए नए आइडियाज़ लाए जा सके और कुछ ऐसे आइडियाज़ लाए जा सके जिससे कि जो अंडर डेवलप कंट्रीज़ हैं वहाँ पर लोगों का जीना थोड़ा सा आसान हो जाए। तो इसके लिए इस तरीके के इवेंट्स ऑर्गेनाइज़ किए जाते हैं जिनके अंदर जो भी कोई आइडियाज़ हैं, नए नए सर्विसेज हैं, वो वहाँ पर लाए जाते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा फ्री में जिन कंट्रीज़ को उनकी ज़रूरत है उनको देने की कोशिश की जाती है। तो दोस्तों एक्चुअल जो UNESCO का काम अंडर डेवलप कंट्रीज़ के लिए शुरू हुआ वो हुआ 1950s में। 1950 में बहुत सी ऐसी अंडर डेवलप कंट्रीज़ थी जिन्होंने UNESCO को ज्वाइन करना शुरू कर दिया था, जिसके बाद ऑब्वियसली UNESCO ने उनकी तरफ ज़्यादा ध्यान दिया कि उनका कल्चरल अपलिफ्टिंग हो, ज़्यादा से ज़्यादा उनके कल्चर को वैसा ही रखते हुए उनकी डेवलपमेंट करने की कोशिश हो। तो इससे हुआ क्या कि जो वेस्टर्न कंट्रीज़ थी वो इससे नाराज़ होने लगी कहीं ना कहीं। तो 1980s में इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम हुआ था। तो 1980s में प्रॉब्लम क्या हुआ कि United Nations ने UNESCO को क्रिटिसाइज़ किया क्योंकि आपका जो एटीट्यूड है वो एंटी वेस्टर्न कंट्रीज़ की तरफ है, यानी कि आपका पूरा का पूरा एटीट्यूड जो है वो एंटी वेस्टर्न है। आप खाली जो लोग अंडर डेवलप्ड हैं या जो एशियन कंट्रीज़ है उनको ज़्यादा हम कहते हैं कि फेवरिज्म करते हैं और हमारी तरफ आप ध्यान नहीं देते हैं, हमारी मांगों के ऊपर आप गौर नहीं करते हैं। तो इसकी वजह से 1984 में यूनाइटेड स्टेट्स ने UNESCO से अपने हाथ खींच लिए, यानी कि वो UNESCO से बाहर हो गए। और इसको देखते हुए यूनाइटेड किंगडम और सिंगापुर जैसी जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने भी अपने हाथ खींच लिए। तो उस ईयर में यूनाइटेड स्टेट्स, यूनाइटेड किंगडम और सिंगापुर तीनों देश एक साथ UNESCO से बाहर हो गए थे। लेकिन बाद में 1997 में इंग्लैंड में क्या हुआ कि वहाँ की जो लेबर पार्टी है वो पावर में आ गई और जैसे ही लेबर पार्टी पावर में आ गई तो 1997 में United Nations ने UNESCO को फिर से ज्वाइन कर लिया। ये देखते हुए फिर सिंगापुर ने भी वही फुटस्टेप फॉलो किए और बाद में यूनाइटेड स्टेट्स भी आ गया। तो वहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स जो है वो 2003 में वापस आया और सिंगापुर जो है वो 2007 में वापस आया। लेकिन बाद में फिर से इनमें प्रॉब्लम हो गया। प्रॉब्लम क्या हो गया कि 2011 में पैलेस्टीन जो कंट्री है उनको उन्होंने पूरी सदस्यता दे दी, यानी कि उनको फुल मेंबर का दर्जा दे दिया UNESCO ने। तो इसकी वजह से अमेरिका फिर से गुस्से में आ गया, क्योंकि आपको तो पैलेस्टीन और अमेरिका का पूरा हिस्ट्री आपको पता ही होगा कि कितनी बड़ी उनकी दुश्मनी है, पूरा 36 का आंकड़ा है। तो उनको वहाँ पर पूरा मेंबरशिप दे दिया, तो इससे अमेरिका बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गया। इसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स ने क्या वहाँ पर स्टैंड लिया, तो यूनाइटेड स्टेट्स ने कहा कि आप जो है वो उनको अगर प्रो हो रहे हैं, और उनको वहाँ पर वोटिंग का भी राइट दे दिया था। पैलेस्टीन को जो है वो फुल मेंबर कर दिया और फुल मेंबर होने की वजह से उनको UNESCO में वोट करने का भी राइट मिल गया।
तो इससे अमेरिका बहुत ज़्यादा गुस्से में था। तो उन्होंने क्या कहा कि अगर आप इनको पूरा सदस्यता देंगे तो हम UNESCO के जो सारे ड्यूज़ हैं, जो पैसे भरने पड़ते हैं हर एक कंट्री को, वो ड्यूज़ हम देंगे ही नहीं। तो इसकी वजह से क्या हो गया कि 2017 के आते आते यूनाइटेड स्टेट्स ने कोई भी ड्यूज़ नहीं दिए, जिसकी वजह से UNESCO ने क्या किया कि उनका वोटिंग राइट ही छीन लिया। अब बताइए, उनसे वोटिंग राइट छीन लिया, ये मतलब ऐसा हो गया कि शेर के मुंह से सारे दांत निकाल लिए हों, अब वो कुछ कर ही नहीं सकता है, नाखून तक निकाल लिए। बाद में फिर यूएस ने ये तक कह दिया कि आपका जो अप्रोच है वो हमारे जो एंटी इजराइल मंसूबे हैं उनको आप बायस्ड हैं, यानी कि उनकी तरफ आपका झुकाव ज़्यादा है इजराइल की तरफ, तो इसकी वजह से हम यहाँ से विड्रॉ हो जाएंगे और 2018 के आते आते हम UNESCO से जो है वो अपने हाथ फिर से खींच लेंगे। और सेम ईयर इजराइल ने भी UNESCO से अपने हाथ वापस खींच लिए थे। तो इतना बड़ा जो सागा है वो UNESCO में हुआ था, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स को जो है वो बहुत सारे इश्यूज थे और बहुत सारी चीज़ों से प्रॉब्लम भी थे। इसके अलावा दोस्तों UNESCO क्या करता है अभी के ज़माने में, तो फ़िलहाल ये लोग जो है वो world peace की भी बात करते हैं, ह्यूमन राइट्स की भी बात करते हैं, एक नेचुरल और न्यूट्रल एनवायरनमेंट रहे सारे कंट्रीज़ के बीच में, शांति रहे, इसके लिए भी ये लोग काम करते हैं। इसके अलावा जो काफ़ी हेरिटेज साइट्स हैं उनको भी ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप करने के लिए, उनका संरक्षण करने के लिए ये जो पूरी संस्था है वो वहाँ पर काम करती है। तो इसका अगर हम एग्जाम्पल लेना चाहें तो 1960s में इजिप्शियन जो माउंट वहाँ के मॉन्यूमेंट्स हैं, वो पिरामिड्स और वो जो सारे ममी जैसे फेसेस वहाँ पर बने हुए हैं, तो उनका संरक्षण करने के लिए वहाँ पर एक डैम बन रहा था बहुत बड़ा, जिसका नाम था अश्वान हाई डैम। तो उस अश्वान हाई डैम का जो पानी था वो उन मॉन्यूमेंट्स को बर्बाद कर सकता था। तो उसके लिए UNESCO ने वहाँ पर लीड लेकर के वहाँ पर पूरा रिसर्च करवा करके उन सारे मॉन्यूमेंट्स को किस तरीके से संरक्षित किया जा सकता है इसके लिए भी काम किया था। तो ऐसे पूरे वर्ल्ड के अंदर बहुत सारे साइट्स हैं जिनको UNESCO हेरिटेज साइट्स कहा जाता है, तो उनके संरक्षण के लिए UNESCO भी काम करता है, वहाँ पर फाइनेंशियल एड भी करता है, वहाँ के प्रॉब्लम्स जो है वो सॉल्व करने के लिए वहाँ पर एक्सपर्ट्स भेजना, वहाँ पर सोल्यूशन ढूंढना, ये काम भी UNESCO की तरफ से किया जाता है। आगे चलकर 1980s में ह्यूमन राइट्स की तरफ भी UNESCO ने एक कदम आगे बढ़ा दिया, जब वहाँ पर जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिकेशन को बढ़ावा दिया जा सके और कम्युनिकेशन ये जो है वो बेसिक ह्यूमन राइट की तरह ट्रीट किया जा सके, इसके लिए भी UNESCO ने जो है वो वहाँ पर काम किया था। और ज़्यादा से ज़्यादा जो डेवलप कंट्रीज़ हैं और जो अंडर डेवलप्ड या डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनके बीच में ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिकेशन किस तरीके से हो, आइडियाज़ का आदान प्रदान किस तरीके से हो, इसके लिए भी UNESCO ने वहाँ पर काम किया था। अब बात करते हैं दोस्तों कि UNESCO का एक नॉर्मल स्ट्रक्चर कैसा है भाई।
तो इस स्ट्रक्चर में जितने सारे कंट्रीज़ हैं जो कि UNESCO के वहाँ पर मेंबर्स हैं, उन सभी को एक एक वोट डालने का अधिकार होता है। इसे कहा जाता है जनरल कॉन्फ्रेंस। अब ये जनरल कॉन्फ्रेंस के जो सारे मेंबर्स हैं वो साल में दो बार उनकी मीटिंग होती है और उनके अंदर वो पूरा एजेंसी का काम कैसे चलना चाहिए, कहाँ कहाँ पर नए प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, तो बेसिकली सारी चीज़ें तय करने के लिए, उसको एक दिशा देने के लिए ये लोग साल में दो बार मिलते हैं और यही लोग जो है वो वहाँ पर उनको एक एक वोट होता है, तो वो लोग वोट करके एक 58 मेंबर्स की और एक कमेटी बनाते हैं जिसे कहा जाता है एग्जीक्यूटिव बोर्ड। तो ये एग्जीक्यूटिव बोर्ड क्या करता है कि जो सारे डिसीजंस लेने होते हैं वो इनके हाथ में होते हैं। तो दोस्तों ये जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड होता है उसका भी एक वहाँ पर चीफ होता है जिसे कहा जाता है डायरेक्टर जनरल। तो डायरेक्टर जनरल जो है वो ये पूरे एग्जीक्यूटिव बोर्ड का भी वहाँ पर चीफ होता है और एक डायरेक्टर जनरल की जो टर्म होती है वो छः साल की होती है। तो ये जो 58 मेंबर्स होते हैं इनकी भी बाकी की कमिटीज़ भी होती हैं जो कि कुछ स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स में वहाँ पर काम करने के लिए बनाई जाती है। तो ऐसे तकरीबन 200 अलग-अलग ऑफिशियल्स वहाँ पर होते हैं, एक्सपर्ट्स वहाँ पर होते हैं जो अलग-अलग कमिटीज़ में काम करते हैं। तो बेसिकली हुआ क्या है कि ये जो 58 मेंबर्स हैं उनको साथ में लेकर के उस सब्जेक्ट के और जो एक्सपर्ट्स हैं उनको भी उस कमेटी में लिया जाता है और अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग सेपरेट कमिटीज़ बनाई जाती है। अगर उसका एग्जाम्पल दिया जाए तो intra governmental oceanographic expert committee जो कि 1961 में वहाँ पर स्थापित की गई थी, जिसके अंदर कई सारे ओशन से रिलेटेड एक्सपर्ट्स जो थे, जो ओशनोग्राफी में थे, उनको भी लिया गया था और जो लोकल बॉडीज़ हैं, जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं, उनको भी वहाँ पर लिया गया था। तो दोस्तों ये है पूरा लेखा जोखा UNESCO का कि आखिर ये क्यों स्थापित की गई थी, तब उनके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, अब इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, अब तक इसके अंदर क्या-क्या हो चुका है, इसके अलावा अब तक इन्होंने क्या-क्या काम किए हुए हैं और इनके बॉडी स्ट्रक्चर कैसा होता है, इनके अंदर कौन से कौन से मेंबर्स होते हैं, उनको कौन से कौन से राइट्स होते हैं। तो I hope दोस्तों ये video आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर video पसंद आया है तो video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।